राधे राधे दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आइए अभी हम आपको कढ़ी कैसे बनाते हैं हम दिखाते हैं। एक बाटी में अपने आवश्यकता अनुसार बेसन ले लीजिए, उसमें मंगरेल, हल्दी, नमक, बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर डाल के मिक्स कीजिए। थोड़ा पानी डाल दीजिए। थोड़ा मसाला का पेस्ट, प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट डाल के अच्छा से मिला लीजिए। अच्छा से मिलाने के बाद पंद्रह बीस मिनट बीस मिनट छोड़ के एक कढ़ाई में सरसों तेल डाल के उसमें इसका बड़ी बना लीजिए। उसके बाद एक कढ़ाई में सरसों तेल डाल के करी पत्ता, प्याज डाल के अच्छा से ब्राउन होने दें। जब ये ब्राउन हो जाए, तेज़पत्ता भी डाल दे, तब हल्दी हल्दी डाल के मिला लें। उसके बाद टमाटर डाल दें, नमक डाल दें। उसके बाद मसाला का पेस्ट थोड़ा सा डाल दें, प्याज, लहसुन, अदरक ये सब का पेस्ट डाल दें। डाल के अच्छा से मसाला भूज ले, अच्छा से मसाला भूज ले। उसके बाद बेसन को एक बाटी में अच्छा से मिला करके इसमें पानी डाल दें। आपको जितना ग्रेवी चाहिए उतना पानी डाल दीजिए। उसके बाद इसमें जो बड़ी छाँक के रखे थे वो डाल देंगे। हम लोग दही को अच्छा से मिला के इसमें डाल देंगे। अब हम लोग लगाएँगे तड़का, घी, मिर्ची और जीरा डाल के। कढ़ी बन के तैयार हो गया। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। नमस्ते।